इस हिंदुस्तान के करोड़ों युवाओं को बेरोजगारी की आग में झोंक दिया है, इस देश की करोड़ों गृहिणियों को महंगाई की आग में झोंक दिया है, मजदूरों को दर बदर की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया है, किसानों को सत्ताईस रुपए प्रतिदिन आमदनी करके वो प्रधानमंत्री जी जो बरेली की रैली में कहते थे कि मित्रों पांच, पांच साल में दो हज़ार बाईस तक मैं आमदनी आप सब लोगों की दो गुना कर दूंगा।
हम्म।
ये सारे वो प्रासंगिक सवाल है जिनको लेकर भारत जोड़ो यात्रा निकल रही है। और प्रतिसाद तो देखिए, अभी आप ही ने कहा, और जो मैं योगेंद्र जी की बात को और आगे बढ़ाता हूं, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, जिस प्रजातंत्री व्यवस्था से हम देश का संचालन करते हैं वही तो राजनीति है। राजनीति के मंतव्य और अर्थ अलग हैं। आप ले, आप लोगों के लिए
ठीक, लेकिन अभय अभय जी यही मैं क्लियरिटी चाह रही थी ना कि भाई ये राजनीति से ओतप्रोत है कि नहीं है ये जो यात्रा है, मैं इसी का जवाब चाह रही थी। आज आप आप लोगों ने क्लियर किया है, वरना हिमाचल गुजरात के जब चुनाव थे आप लोग कहते थे जी इसका राजनीति से कोई मतलब नहीं, इलेक्शन से कोई मतलब नहीं, कहते थे ना आप लोग।
और मैंने गलत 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 देखिए नहीं, एक मिनट एक मिनट, मैं बता रहा हूं। जयराम रमेश जी से जब पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा तभी उन्होंने इस बात को स्पष्ट रूप से रेखांकित कर दिया था कि कांग्रेस पार्टी कोई एनजीओ नहीं है, लेकिन जिस प्रजातंत्री व्यवस्था से सकारात्मक राजनीति, भारतीय जनता पार्टी जो वैमनस्य की
हम्म।
ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं बल्कि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी। ऑर्गेनिक फार्मिंग सीखनी है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करो।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, मुकाबला देख रहे हैं आप। जफर इस्लाम जी, यात्रा कांग्रेस की है, Rahul Gandhi Bharat Jodo Yatra कर रहे हैं और जैसा कि अभय दुबे जी कह रहे थे कि हमें तो सरकार की नीतियों को लेकर आपत्ति है और उन नीतियों को जनता तक पहुंचा रहे हैं, हम बता रहे हैं कि कैसे भारत जुड़ेगा और जो नफरत फैलाई हुई है उसे हम खत्म कर रहे हैं।
अरे भाई आप देखिए, इन्हीं पार्टी के जो मध्य प्रदेश में पहले मुख्यमंत्री रह चुके हैं कमलनाथ, उनके अपने सपुत्र, उन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया कि आप जो भीड़ भीड़ की बातें कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि जितनी भीड़ की जो Rahul Gandhi जो जमा करते हैं उससे ज़्यादा भीड़ तो मैं अकेले स्वयं जमा कर लेता हूँ। तो हमारे जो रैली में ज़्यादा लोग आते हैं, Rahul Gandhi के जो भारत तोड़ो यात्रा में लोग नहीं आते हैं। उसके अलावा आप कैसे लोगों को साथ लेके चल रहे हैं, मेधा पाटकर जैसे लोगों को और भी इस तरह के जो लोगों को जो समाज को तोड़ने का काम किया है। मेधा पाटकर के बारे में पूरा हर लोग जानता है कि किस वजह से उन्होंने नर्मदा के से जो पानी लोगों तक पहुंचने वाला था उसको रोक के रखा। इतने आंदोलन किए, लोगों को घर में पानी पहुंचाने के बजाय अपनी रेटी अपने जो है राजनीति सेकती रही वो, और बाद में देखिए किस पार्टी के साथ जुड़ी और कहाँ इलेक्शन लड़ा, सब आपको पता है। तो ये सब सारी चीज़ें समझ में आती है कि इनका मकसद क्या था और क्या रह रहा है, वो साफ दिख रहा है। जो जो पॉलिटिकल पार्टी ये क्लेम करे कि हम समाज को इकट्ठा और जोड़ने और प्यार का की दुकान खोल के चल रहे हैं, वो नफरत की बात ही नहीं करेगा, ये समाज को तोड़ने की बात नहीं करेगा और अपना इतिहास तो ज़रूर देखेगा ना।
हम्म। हम्म।
इस इस देश में अगर कांग्रेस पार्टी राजनीति में रही तो समाज को तोड़ के रही है, समाज के कुछ वर्गों को साथ रखा, कुछ वर्गों को तोड़ दिया और राजनीति करते रहे। अब एक ऐसी जमात आई है, एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी आई है जो सबको साथ लेके चलती है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी का जो को, की जो कोशिश है, सबका साथ, सबका विकास, सबके लिए प्रयास और सबका सबका साथ लेके चलना है।
ठीक।
तो हमारी कोशिश सबका साथ, इनके कहीं ना कहीं ऐसे ऐसे लोगों को गुमराह करने वाली बात है जो उससे आपत्ति लोगों को हो रही है। और लोगों का जो जो एक आम नागरिक का जो ओपिनियन है, ऑब्जर्वेशन है, वो साफ जो है यही है कि ये जो देखने के लिए, दिखाने के लिए कुछ और और अकल असल मकसद है।
लेकिन जफर जी, अभी तक तो आप लोग भी ये कह रहे थे ना कि भारत जोड़ो यात्रा का कोई वजूद नहीं है, भारत जोड़ो यात्रा कोई काम नहीं कर पा रही है। अब वही भारत जोड़ो यात्रा है जिस पर रोज हम लोग चर्चा करते हैं और जिस पर रोज आपके नेता बयान देते हैं। कम से कम ये तो आप मान रहे हैं ना कि भारत जोड़ो यात्रा से कुछ तो बदल रहा है, कम कांग्रेस के लिए क्यों ना हो फिर वो।
नहीं नहीं सुनिए, देखिए नहीं, अगर देखिए नहीं देखिए हमारे अगर देखिए वाकई भारत जोड़ो और भारत तोड़ो यात्रा जो भी बोलिए आप, अगर वाकई उसका कोई इम्पैक्ट ज़मीन में होता तो इलेक्शन में आते ना वो। उसको आप कोई कमांडर जो है अगर किसी फौज को लीड कर रहा है तो उसके फुट सोल्जर्स कहीं और और खुद वो कहीं और थोड़ी रहता है, वो कमांडर ही तो लीड करता है।
हम्म।
तो जहाँ इलेक्शन था वहाँ तो बिल्कुल नजारत रहे, एक दिन के लिए गए और वो भी खिल्ली उड़वा के चले आए।
ठीक। हम्म।
अगर वहाँ पर रहते और कहते कि हाँ भाई इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन हार का जिसको जिसको हार, जिस लीडर को हार का डर है, हार का ठेकरा अपने पर नहीं फड़वाना चाहता है, वो भाग जाता है और वो लीडर कहला ही नहीं सकता है।
हम्म।
और इस तरह की बातें जो सिर्फ कांग्रेस पार्टी चूंकि परिवार से आए हैं इसलिए उनको मजबूरन जो झेल रही है, वरना सब लोग जानते हैं।
ठीक है। आपको चिंता इसी बात की है कि राहुल गांधी चुनावों में क्यों नहीं आ रहे हैं? आपको चिंता इसी बात को लेकर है कि राहुल गांधी चुनावों में क्यों नहीं आ रहे हैं? अभय दुबे जी, सवाल जो उठा रहे हैं जफर इस्लाम जी, जनता की चिंता है सर, ठीक है, जनता की चिंता है।
नहीं नहीं, जनता की जन, जनता की चिंता है,
अभय दुबे जी, जो सवाल जफर इस्लाम जी उठा रहे हैं, ये सवाल तो उठ रहे हैं कि जब से यात्रा शुरू हुई सात सितंबर से, तभी से इस यात्रा के साथ एक नया विवाद शुरू हो गया, चाहे किसी से मुलाकात का हो, किसी के जुड़ने का हो, फिर जो बयान दिए जा रहे हैं उसको लेकर भी सवाल है।
जन, जनता की चिंता है कि ये कैस कौन तरह की राजनीति है।
आप कह देते हैं कि ये सरकार अंबानी अडानी की है।
हाँ प्राची जी, स्वाभाविक है, आ, ये विवाद ढूंढेंगे और राहुल गांधी जी इसी वैमनस्यता के खिलाफ लड़ते रहेंगे। जहां तक बात अडानी अंबानी की है तो राहुल गांधी जी ने पहले दिन से कहा कि क्यों किसान की आमदनी सत्ताईस रुपए रह गई, क्यों ऐसा हुआ कि महामारी की विभीषिका में भी 142 लोगों ने 30 लाख करोड़ रुपए कमा लिए और देश के चौरासी प्रतिशत लोगों की आमदनी खत्म हो गई और 12 करोड़ लोगों के रोजगार छीन लिए गए, 10 लाख करोड़ रुपए आपने राइट ऑफ कर दिए धन्ना सेठों के।
इंसॉल्वेंसी बैंकरप्सी कोड लेकर 99% तक हेयर कट कर रहे हैं आप। और हम नहीं कह रहे हैं, बड़े बड़े उद्योगपति ट्वीट कर रहे हैं पीएमओ को टैग करके कि प्रधानमंत्री जी आठ आठ हजार करोड़ रुपए का जिनका कर्ज था वो तीन तीन सौ करोड़ में सेटल किया जा रहा है। तो ये संसाधनों की लूट के खिलाफ अगर राहुल गांधी जी आवाज उठा रहे हैं, यही तो पीड़ा इनको है।
आपने कहा कि लगाम किसी और के हाथ में है मोदी सरकार की, यही अडानी है ना जिनका
इसलिए
ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं बल्कि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी। ऑर्गेनिक फार्मिंग सीखनी है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।
राजस्थान में रेड कारपेट बिछाकर स्वागत किया है कांग्रेस सरकार ने।
राहुल गांधी जी ने साफ कहा, राहुल गांधी जी ने कहा कि मैं उद्योगपतियों के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मोदी सरकार की जो नीति है कुछ लोगों को फायदा पहुंचाने की। आप मिंट स्ट्रीट मेमो आरबीआई की रिपोर्ट पढ़िएगा, वो कहती है कि नोटबंदी के गलत निर्णय से और गलत तरीके से जीएसटी लगाने से हिंदुस्तान का एमएसएमई तबाह हो गया।
हम्म।
चीन का इंपोर्ट देख लीजिए, अडानी अंबानी का व्यापार। मैं दो उदाहरण सिर्फ देना चाहता हूं। ये बता दीजिए तेल के दाम, ये तो रामविलास पासवान जी की पार्टी के आते हैं। रामविलास पासवान जी की जनवरी की आ, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पढ़ी थी आपने, क्या कहा था उन्होंने? उन्होंने इशारा किया था कि कैसे तेल के दाम में आग लगने वाली है। कौन दो बड़े धन्ना सेठ इस व्यापार में कूदे हैं, देश जानता है। क्यों पल्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया से अनुबंध के बाद हिंदुस्तान में 230 रुपए की दाल बिकने लगी, क्या देश नहीं जानता है? क्या ऑयल सीड्स का प्रोडक्शन अच्छा नहीं हुआ? प्रधानमंत्री जी ने कहा था।
ठीक है अभय जी, आपके सारे मुद्दे ठीक है, मैं मान रही हूं कि आपको चिंता है इस देश की, लेकिन अडानी को लेकर अगर सवाल था तो उन्हीं अडानी का स्वागत होता है राजस्थान में, उन्हीं अडानी को लेकर तारीफ करते हैं सीएम अशोक गहलोत।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।